Hi everyone, welcome to PracticeMock. तो आज के इस वीडियो में हम लोग SSC CGL 2022 के preparation strategy के बारे में देखेंगे कि हम लोग कैसे, अ, किस strategy को फॉलो करें और कैसे हम लोग प्री के साथ साथ मेंस का भी तैयारी करें। और अभी से देखा जाए तो दो से ढाई महीने आपके पास, तो हम लोग कैसे प्री का फिर उसके बाद मेंस का तैयारी करेंगे, तो कुछ strategy हम लोग डिस्कस करेंगे जिससे आप लोगों को थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि कैसे तैयारी करना है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको याद दिला देता हूँ कि अभी से आपके पास सिर्फ, अ, आठ से दस, अ, दिन है, अ, फॉर्म भरने के लिए। आठ, आठ तारीख तक लास्ट डेट है आपका फॉर्म भरने का, आठ, अ, अक्टूबर तक। तो अगर आपने फॉर्म फिल नहीं किया तो अभी, अ, फॉर्म फिल कर दे जल्दी से जल्दी, क्योंकि लास्ट टाइम में अगर, अ, वेबसाइट में कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब-, ये आपको दिक्कत दे सकता है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है और ये ध्यान रखना है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो दिसंबर में है। ठीक है, तो दो महीने, दो से ढाई महीने का समय है आपके पास। तो उसी चीज़ को कि हम लोग ढाई महीने अगर देखें तो 75 डेज का strategy क्या होगा हमारा, उस पर हम लोग आज डिस्कस करेंगे, वो प्लान करेंगे कि कैसे हम लोग को तैयारी करना है। ठीक है, तो ये पहले एक बार हम लोग pattern देख लेते हैं। pattern जो है आपका टीयर वन का, ये pattern है, पुराना pattern ही है। और ये आपको बता दूं कि टीयर वन क्वालिफाइंग हो गया है। टीयर वन क्वालिफाइंग है तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि इसका जो strategy होगा वो थोड़ा कुछ अलग होगा। अब पहले क्या था कि टीयर वन के मार्क्स आपके मेरिट में बनते थे, जुटते थे, लेकिन अब इसका मार्क्स अगर ऐड नहीं हो रहा है तो इसकी जो strategy होगी वो अलग होगी। कुछ हमें अलग तरीके से इसको देखना होगा, क्योंकि इसे आप सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है, इसके इसमें ज़्यादा स्कोर करना नहीं है। ठीक है, तो ये, अ, रीजनिंग के आपके 25 क्वेश्चन होंगे, 50 मार्क्स का होगा। अ, जीए के 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स, क्वांट के 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स और इंग्लिश के 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स। ठीक है, तो ये चीज़ है। और आपके नेगेटिव है zero point two five, sorry zero point five. ठीक है, और जो नया pattern है टीयर टू का आप लोगों ने देखा ही होगा। अगर आप लोगों ने चेंजेज नहीं देखे हैं कि क्या क्या चेंजेज SSC ने pattern में, टीयर टू के pattern में किए, तो मेरी एक वीडियो आई है, उसमें आप देख लो Major Changes कि SSC के जितने चेंजेज है वो मैंने वीडियो में कराई है, तो उसको आप देख लो कि क्या एक मैंने पूरे डिटेल में कराया, तो जितने चेंजेज है वो सारे मैंने बताया, तो एक बार ज़रूर देख लेना आप कि क्या क्या चेंजेज है। एक बार मैं ओवरव्यू दे देता हूँ कि उन्होंने तीन सेक्शंस में डिवाइड किया है टीयर टू को, सेक्शन वन, सेक्शन टू और सेक्शन थ्री। ठीक है, सेक्शन वन में उन्होंने मैथ्स और रीजनिंग को रखा है, सेक्शन टू में उन्होंने इंग्लिश और जीए को रखा है, और सेक्शन थ्री में कंप्यूटर और डेटा एंट्री टेस्ट रखा है। ठीक है, तो मैथ में उन्होंने अब, अब क्या किया, थर्टी क्वेश्चन कर दिए, पहले हंड्रेड क्वेश्चन आते थे, और अब उन्होंने रीजनिंग ऐड किया है थर्टी क्वेश्चन का, और इसका जो टाइम होगा वो एक घंटे का होगा। ठीक है, इंग्लिश में उन्होंने फोर्टी फाइव क्वेश्चन कर दिए, पहले क्या था टू हंड्रेड क्वेश्चन का पेपर होता था। जीए में उन्होंने ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन कर दिए। तो देखा जाए तो ये सेक्शन वन में आपके सिक्सटी क्वेश्चन एक घंटे का, और सेक्शन टू में आपका सेवेंटी क्वेश्चन, ये भी एक घंटे का होगा। और उन्होंने एक कंप्यूटर मॉड्यूल ऐड किया है, कंप्यूटर टेस्ट ऐड किया है, उसका उन्होंने ट्वेंटी क्वेश्चन रखा है, और ये जो है वो क्वालिफाइंग है, ये क्वालिफाइंग इन नेचर है, ठीक है। ये जो कंप्यूटर वाला टेस्ट है आपका वो क्वालिफाइंग इन नेचर है। इसमें आपको आ, ये आपका पैटर्न पूरा टीयर टू का है। तो अब हम लोग देखते हैं कि क्या strategy हम लोग अपनाएंगे। आपके पास जो टाइम है तो ये क्या हमें strategy अपनानी होगी सो that कि हमारा जो प्रिपरेशन है वो बढ़िया से हो जाए और एग्जाम में हम क्वालिफाई कर ले। तो बेसिकली क्वांट होते हैं, ठीक है, क्वांट है, ठीक है। तो क्वांट में आपका जो होता है वो दो पार्ट में है, अरिथमेटिक, ठीक है, और एडवांस, ठीक है। फिर आपका दूसरा जो सेक्शन है वो रीजनिंग है, ठीक है। रीजनिंग में आपका बेसिक जो नंबर से खेलते हैं या फिर एनालॉगी हो गया या फिर सिलोगिज्म हो गया, ये सब टॉपिक्स में आपको कराऊंगा कि क्या क्या रीजनिंग में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिर आपका जीए है और ये इंग्लिश है। ये आप हमेशा से देखते आ रहे हो कि cgl में ये चार सब्जेक्ट आते थे, लेकिन अब उन्होंने क्या किया, एक कंप्यूटर ऐड कर दिया, कंप्यूटर ऐड कर दिया, ठीक है। तो ये चीज़ भी हमें देखना है कि कंप्यूटर जो ऐड किया उन्होंने उसका सिलेबस क्या होगा, उसका लेवल क्या होगा, ये सब भी हमें देखेंगे। और क्वांट में उन्होंने एक चीज़ और क्या ऐड किया, क्वांट में उन्होंने प्रोबेबिलिटी और स्टैटिस्टिक्स ऐड किया है, प्रोबेबिलिटी और प्रोबेबिलिटी और स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। तो स्टैट्स, ठीक है। तो ये चीज़ें ये सारी चीज़ें उन्होंने ऐड की है। तो एक एक करके सब कुछ देखेंगे क्या हमारा आ, तरीका होगा, क्या प्लान होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं रीजनिंग क्या, जो मैं ये प्लान बता रहा हूँ अभी क्या है कि आपको सबसे पहले क्या करना है, अभी आपका जो 75 डेज प्लान होगा, मतलब लगभग 75 टू 80 डेज का जो प्लान होगा, ठीक है, इसका जो प्लान होगा इसमें हमें क्या करना है ना, सबसे पहले ये देखना है कि हमें प्री और मेंस दोनों का साथ में प्रिपरेशन करना है, प्री और मेंस, ये जो, ठीक है, इस ये जो 80 डेज में हमें क्या कैसे डिवाइड करेंगे, जो 80 डेज है हमारे पास वो कैसे डिवाइड करेंगे, ये जो दो महीने का टाइम है आपके पास, जो दो महीने का टाइम है 60 डेज, ये 60 डेज को हम लोग प्री और मेंस दोनों के लिए देंगे, प्री प्लस मेंस, ठीक है, ये प्री प्लस मेंस दोनों के लिए देंगे, क्योंकि जो प्री का सिलेबस है और मेंस का सिलेबस है वो आपका सेम है, या और प्री आपका क्वालिफाइंग है, ठीक है। तो प्री में आपको ये नहीं सोचना है कि मुझे ज़्यादा स्कोर करना है, तो हमें ज़्यादा फोकस करना है मेंस के लिए, क्योंकि मेंस का जो मार्क्स है उसी से मेरिट बनेगी, ठीक है।
तो ये 60 डेज हम प्री प्लस मेंस दोनों के लिए देंगे। और <clears throat> इस 60 डेज में हम मेंस का वो पार्ट नहीं करेंगे जो प्री में नहीं आता है, जो प्री में नहीं आता है, ठीक है। ये चीज़ हमें ध्यान रखना है कि ये जो 60 डेज हम प्री मेंस दोनों के लिए देंगे तो मेंस का वो पार्ट नहीं करेंगे जो प्री में नहीं आता है। जैसे स्टैटिस्टिक्स, प्रोबेबिलिटी, ये प्री में नहीं आएंगे आपके। और प्री में आपको एडवांस पार्ट, जो क्वांट का जो एडवांस पार्ट है वो भी हमें थोड़ा सा ऐसा देखना है कि जो, अ, ज़्यादा टाइम टेकिंग है वो अभी नहीं करना है, ठीक है। तो एक एक करके डिस्कस करते हैं, पहले सब्जेक्ट वाइज डिस्कस करेंगे कि, अ, हर एक सब्जेक्ट का क्या अपना रोल होगा, उसकी प्लानिंग क्या होगी। तो पहले हम लोग देखते हैं, अ, रीजनिंग की। तो <coughs> रीजनिंग में क्या है, अ, एनालॉगी है, ठीक है, फिर क्लासिफिकेशन है, अ, सीरीज है, word building, coding decoding, uh, numerical operations, uh, symbolic operation, matrix, uh, water image, Venn diagram, statement and conclusion, blood relation, ठीक है, paper folding unfolding, address matching, coding decoding, embedded figure, critical thinking, puzzle, order and ranking. ये आ सकते हैं, मैंने ये आपको दिया है क्योंकि रेलवे का जो एग्जाम हुआ था अभी एनटीपीसी, इसमें पजल पूछा गया था। तो आप ये मत सोचना कि पजल नहीं आएंगे, हो सकता है आ जाए, इसलिए मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है कि हो सकता है कि इस बार cgl में छोटे-छोटे पजल्स आपके आ जाए, ठीक है। तो अब इसका हम मेरा रीजनिंग का जो प्लान होगा वो क्या होगा। तो रीजनिंग में बेसिकली अगर देखा जाए तो, आ, आपका जो प्री का पेपर होता है वो काफ़ी ईजी होता है, ठीक है, जो प्री में होता है। तो हमें रीजनिंग में उतना ज़्यादा टाइम डिवोट नहीं करना, बस रीजनिंग में हमें बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ने हैं, ठीक है, कि क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो बेसिक, आ, कॉन्सेप्ट होते हैं वो हमें ध्यान रखना है। सारे, सारे टॉपिक्स के बेसिक कॉन्सेप्ट, जैसे कैलेंडर के हो गए, कैलेंडर हो गए हैं, ठीक है, तो इनके जो कैलेंडर के कॉन्सेप्ट हैं वो आप एक बार ध्यान कर लो। क्लॉक हो गए, ठीक है, क्लॉक हो गए, तो इनके जो कॉन्सेप्ट है, सिलॉक्स, सिलॉक्स के कॉन्सेप्ट है, तो इनके कॉन्सेप्ट आप एक बार पढ़ लो, देन फिर प्रैक्टिस करो, सिर्फ प्रैक्टिस। और इसमें आपको, अ, रीजनिंग में डेली अगर आप 2 से 2.5 घंटे, यानी 2 से या 3 घंटे अगर प्रैक्टिस भी करते हो तो काफ़ी है। अगर अभी 60 डेज आपको ये करना है कि रीजनिंग में 2 से ढाई, 3 घंटे करना, उसमें आप प्री प्लस मेंस दोनों लेवल के क्वेश्चन आप बनाओ, ठीक है। पहले आप, अ, स्टार्ट करो प्री लेवल के, देन धीरे धीरे मेंस लेवल का पहुंचो, और इस टाइप से आपको ये करना है। तो रीजनिंग का सॉर्ट आउट है, रीजनिंग में आपको बस प्रैक्टिस चाहिए, प्रैक्टिस चाहिए और प्रैक्टिस चाहिए, ठीक है। और इसमें यह भी ध्यान रखना है कि जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो ये चीज़ याद रखना है कि कोई चीज़ अगर कुछ फॉलो कर रही है, जैसे कुछ उसमें ट्रिक्स भी होते हैं रीजनिंग में कि कोई, कोई चीज़, आ, समथिंग कोई नंबर ऐसे फॉलो करता है कि इस चीज़ ये नंबर आएगा तो नेक्स्ट ये नंबर आएगा, कुछ कुछ ऐसे ट्रिक्स होते हैं, वो चीज़ आप यूट्यूब में या कहीं और, आ, आ, कोई बुक्स में वगैरह में पढ़ सकते हैं, तो वो चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
ओके, और ये स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन जो मैंने सिलोक्स का बोला है, इस इसके कॉन्सेप्ट आप जरूर पढ़ना, ठीक है। <coughs> वेन डायग्राम के कॉन्सेप्ट पढ़ लो आप कि वेन डायग्राम कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। फिर तो बेसिकली आपको इसमें नंबर से खेलना है। और रीजनिंग में ये चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान रखना, आप ये कि स्क्वायर, ठीक है, स्क्वायर, ठीक है, क्यूब, ठीक है, स्क्वायर क्यूब। फिर आपको ये ध्यान रखना है प्राइम नंबर, मतलब जो नंबर सिस्टम है उसमें प्राइम नंबर क्या होता है, कंपोजिट नंबर क्या होता है, ये सब चीज़ सीरीज में ये सब चीज़ काम आते हैं कि ये सब स्क्वायर क्यूब ये सब यूज होता है। तो आप एक से चालीस तक के स्क्वायर याद कर लो, ठीक है, एक से बीस तक के क्यूब याद कर लो, तो ये सब चीज़ें अगर याद रहेगी आपको तो आसान हो जाएगी। फिर जो आपके अल्फ़ाबेट्स, अल्फ़ा न्यूमेरिक न्यूमेरिक सीरीज जो आती है अल्फ़ाबेट्स वगैरह के, तो ए बी सी डी को कैसे याद रखना है, जैसे एक फार्मूला होता है ई जो टी, ठीक है, ई जो टी, ठीक है, तो ई जो टी को याद कर लो, मतलब यहाँ आपका ये ई फिफ्थ नंबर का अल्फ़ाबेट है, जे टेंथ है, ओ फिफ्टींथ है, टी ट्वेंटी है और वाई ट्वेंटी फाइव है। तो इससे याद हो जाएगा कि आपका नंबर ऑफ कि कौन से अल्फ़ाबेट का नंबर जो होता है वो नंबरिंग आपको याद हो जाएगी, ठीक है, ये अगर याद रहा तो। तो बेसिकली रीजनिंग में यही है कि प्रैक्टिस करना है आपको, थोड़ा कॉन्सेप्ट आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपको वन वीक मैक्सिमम लगेगा कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, फिर प्रैक्टिस करते रहो, ठीक है। प्रैक्टिस के लिए आप PracticeMock का जो वेबसाइट है आप उसमें जाओ, आ, फ्री क्विजेज रीजनिंग के बहुत पड़े हैं, वहाँ से आप रीजनिंग को प्रैक्टिस कर सकते हैं। आ, आप वहाँ पे सेक्शन वाइज जो हमारे क्विज है वहाँ से आप प्रैक्टिस करो तो आपका और क्लियर होगा चीज़ें, और प्रैक्टिस करने से आपकी स्पीड बढ़ेगी। जो मेन हमारा जो सबसे अगर देखा जाए तो जो cgl में वो क्वांट का सिलेबस है, सबसे वास्ट सिलेबस अगर देखा जाए तो क्वांट का है, ठीक है। तो क्वांट का जो सिलेबस है उसमें आपका मेन क्या है कि अरिथमेटिक प्लस एडवांस, ठीक है, ये अरिथमेटिक और एडवांस ये ये दोनों पूछते हैं, ठीक है, अरिथमेटिक और एडवांस दोनों पूछते हैं। तो क्वांट की जो strategy होगी वो क्या होगी, वो बहुत मायने रखती है, क्योंकि इसमें मेन क्या है कि आपका क्वांट जो है वो टाइम टेकिंग भी है एग्जाम में, और साथ साथ क्या है कि आ, इसके जो सिलेबस है वो भी वास्ट है, क्योंकि आपको अरिथमेटिक एडवांस दोनों पढ़ने हैं। तो ये क्या है कि आप कुछ कुछ आ, जो टॉपिक्स हैं वो जल्दी कवर कर लीजिए, जैसे जो इजी टॉपिक्स है, जैसे अगर अब मैं बताऊं टाइम एंड वर्क, ठीक है, वो इजी टॉपिक है, ठीक है। मिक्सचर एंड एलिगेशन, ये इजी टॉपिक्स में आते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस, ये भी देखा जाए तो अगर एक बार आपको समझ में आ गया तो आपको इजी लगने लगेगा, इसके क्वेश्चंस भी ज़्यादा हार्ड पूछे नहीं जाते, ठीक है। एवरेजेज हो गए आपके, ठीक है। फिर आप रेशियो एंड प्रोपोर्शन, ठीक है, परसेंटेज, ठीक है, इंटरेस्ट, तो ये सब जो टॉपिक है ये आपके टाइम, स्पीड एंड डिस्टेंस, ये भी अगर देखा जाए तो इसमें भी क्वेश्चंस ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं आते, इसको भी एक बार आप समझ लिए तो आ, इसके भी क्वेश्चंस आपको आराम से हो जाएंगे। तो ये सब जो अरिथमेटिक वाली पार्ट है, नंबर्स, डेसिमल एंड फ्रैक्शन, ये जो अरिथमेटिक पार्ट है वो आपको पहले कंप्लीट करना है, ये पहले कंप्लीट करना है, देन इसका प्रैक्टिस करते रहना है, ठीक है। इसमें आपके जो क्वेश्चंस होते हैं वो ट्रिक्स से भी सॉल्व होते हैं। अगर देखा जाए तो SSC के जो मैक्सिमम क्वेश्चन जो ट्रिक्स से सॉल्व होने वाले हैं वो ये सभी क्वेश्चंस होते हैं। जैसे आप टाइम एंड वर्क का जो मैं वीडियो लेकर आता हूँ आपके, उसमें मैंने आपको ट्रिक्स बताए हैं कि कैसे हम टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और भी हमारे वीडियो आएंगे जिसमें अरिथमेटिक के ट्रिक्स हम आपको आ, बताएंगे कि अरिथमेटिक को कैसे हम लोग जल्दी सॉल्व करें और अरिथमेटिक पार्ट को के ट्रिक्स हम कहाँ यूज करें, कैसे अप्लाई करें, ठीक है। स्क्वायर एंड क्यूब रूट्स, इसके भी हम लोग ट्रिक्स बताएंगे आपको। स्क्वायर निकालना कैसे, कैसे हम स्क्वायर निकालते हैं, टू डिजिट, थ्री डिजिट, इस सारे ट्रिक्स आपके लिए लेकर आएंगे। तो आप अपडेट रहते रहिए, अपडेट PracticeMock के साथ अपडेट रहो, ये सारे ट्रिक्स आपको मिलेंगे। तो ये चीज़ें आपको पहले कवर करनी है, ये चीज़ आपको पहले कवर करनी है। और उसके बाद, उसके बाद क्या है कि ये जब आपकी कवर हो जाएगी तो आप अभी क्या हो रहा है ना, अभी ऐसा ट्रेंड में चल रहा है कि प्रीलिम्स में जो है वो अरिथमेटिक पार्ट को कुछ ज़्यादा वैल्यू मिल रहा है, अरिथमेटिक पार्ट का वेटेज ज़्यादा है। तो अगर ये चीज़ अगर आपका क्लियर है, अगर अरिथमेटिक आपका क्लियर है, तो इसमें क्या होगा कि आपकी जो कट ऑफ है, ठीक है, तो कट ऑफ के आसपास आप जा सकते हैं। अगर ये, अगर मान लो कि 25 क्वेश्चंस आते हैं, अगर मान लो 20 क्वेश्चंस भी आ रहे हैं आपके, 20 क्वेश्चंस भी अगर आ रहे हैं आपके अरिथमेटिक पार्ट से, उसमें से आपने 15, 16, 17 भी बना दिया, तो आप समझ रहे हो कि आप जो है अच्छे, आ, अच्छे लेवल के क्वेश्चन आप यहाँ पे अच्छे नंबर ऑफ क्वेश्चन आप यहाँ बना सकते हो। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो और साथ में अरिथमेटिक का एक चीज़ और मैं बता रहा हूँ कि अभी जो ट्रेंड में चल रहा है उसमें अरिथमेटिक के जो क्वेश्चन है वो कैलकुलेटिव भी आते हैं, तो आपको प्रैक्टिस जरूरी है, अरिथमेटिक का प्रैक्टिस जरूरी है। साथ में आपको ये भी जरूरी है कि आप जैसे परसेंटेज, जो आपका परसेंटेज है, आ, हाँ परसेंटेज में जो आपका है वो आपको ये सब चीज़ याद रखना पड़ेगा कि, कि हम लोग परसेंटेज को आ, नम मतलब फ्रैक्शन में कैसे बदले। जैसे 25% मैं बोल रहा हूँ, 25% बोल रहा हूँ, तो इसका वैल्यू होता है वन बाय फोर। तो ये सब चीज़ें आपको प्रैक्टिस करने से आ जाएंगी। तो ये सब चीज़ आप थोड़ा ध्यान रखें, तो इससे आपका ये जो अरिथमेटिक पार्ट है वो मजबूत होगा, ठीक है, स्ट्रांग होगा। अब चलते हैं इसके एडवांस पार्ट की ओर। एडवांस पार्ट में क्या है कि ये अगर आप एडवांस पार्ट में देखें तो सबसे ज़्यादा जो आपका आ, आ, जो वास्ट है जिसमें कॉन्सेप्ट ज़्यादा है वो है ज्योमेट्री का, ठीक है। तो आपको ज्योमेट्री को अभी पढ़ना है, बस उसके बेसिक्स वगैरह क्लियर कर लो, क्योंकि प्री में जो क्वेश्चन आएंगे वो बेसिक लेवल के क्वेश्चन आएंगे। ज्योमेट्री में अभी आपको वास्ट नहीं जाना है। ज्योमेट्री में वास्ट हम कब जाएंगे, जब हम मेंस में आएंगे। जब हम मेंस की तैयारी करेंगे तो ज्योमेट्री में हम पूरा वास्ट पढ़ेंगे, ज्योमेट्री को पूरा अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। तो क्या है, ज्योमेट्री में अभी आपको ज़्यादा टाइम लगाना नहीं है जब तक कि आपका प्री ना हो जाए, ठीक है। दूसरा क्या है, ट्रिगो, ठीक है। ट्रिगो भी जो है वो भी थोड़ा वास्ट है, बट इसका सॉल्वेबल है, इसमें भी कुछ ऐसे फार्मूला वगैरह लगा के ये सॉल्वेबल है। तो ट्रिगो भी आप बेसिक्स, बेसिक जो है, बेसिक ट्रिग्नोमेट्री अभी पढ़ो, ठीक है। उसके बाद हम जो आगे जब मेंस की तैयारी करेंगे तो उस समय हम ट्रिगो को भी थोड़ा वास्ट में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ट्रिगो को भी आप अभी सिर्फ बेसिक्स, इसमें क्या करेंगे, सिर्फ बेसिक्स, ठीक है। इसको भी अभी हम पूरे डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। देन आपका है मेंसुरेशन, ठीक है, मेंसुरेशन, ठीक है। तो मेंसुरेशन में भी आपको आ, इसमें भी वास्ट है ये भी, लेकिन इसका क्या है कि ये फार्मूला बेस्ड है, ठीक है। मेंसुरेशन जो है वो फार्मूला बेस्ड है, तो इसको आप जो बेसिक फार्मूला वो सारे याद कर लीजिए और बेसिक बेसिक क्वेश्चंस आप इसके लगाए और इसके बेसिक्स अभी मेंसुरेशन के क्लियर कर लो। बेसिक जितने भी बेसिक हैं, बेसिक जितने भी क्वेश्चन हैं वो आप प्री के लिए क्लियर कर सकते हैं। और <clears throat> उसके बाद इसका एडवांस पार्ट हम लोग मेंस के लिए देखेंगे जब मेंस की प्रिपरेशन करेंगे, ठीक है। और देन आपका एक और बचा आ, हाँ अलजेब्रा, ठीक है। तो अलजेब्रा में क्या हमारा strategy रहेगा, हाँ अलजेब्रा का भी जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो भी प्री में आपको हाई लेवल क्वेश्चन नहीं आएंगे। तो अलजेब्रा में भी फार्मूला कुछ होते हैं, जैसे ए प्लस बी का whole square, A minus B का whole square, A cube minus A cube, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C equal to something. तो वो सब फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं मैक्सिमम। जैसे अभी अलजेब्रा में अगर आप देखा जाए तो एक ट्रेंड में रहता है क्वेश्चन की x square plus one by x square equal to something दिया हुआ है, ठीक है, और आपको पूछ रहा है कि x plus one by x, ये क्वेश्चन हमेशा इस टाइप के क्वेश्चंस देखे गए। तो इस टाइप के जो आ, आप प्रीवियस ईयर में जाओ, आप प्रीवियस ईयर के पेपर उठाओ, उसमें अलजेब्रा के जो क्वेश्चंस है वो ट्राई करो, ठीक है, और उस टाइप के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने का कोशिश करो। लेकिन उससे पहले आप जो फार्मूला है वो पहले याद कर लो, फार्मूला समझ लो, उसके बाद अलजेब्रा में ट्राई करना, अलजेब्रा को सॉल्व करना, ठीक है। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो जो हमारा क्वांट का जो strategy होगा वो क्वांट का strategy यही होगा कि पहले हमें अरिथमेटिक, अगर मैं समराइज करूं तो अरिथमेटिक कंप्लीट करना है, ये कंप्लीट करना है, ठीक है, ये पूरा अच्छा से पढ़ना है, ठीक है, ये इसका पूरा कॉन्सेप्ट, इसको बढ़िया से इसका कॉन्सेप्ट कर, पढ़ लेना है, क्योंकि अरिथमेटिक का वेटेज ज़्यादा है प्रीलिम्स में और अरिथमेटिक के जो क्वेश्चंस आएंगे वो कैलकुलेटिव आएंगे, थोड़ा टफ आ सकता है प्रीलिम्स में। और एक चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ कि प्रीलिम्स जो है वो क्वालिफाइंग है, तो हो सकता है कि थोड़ा टफ बना सकते हैं पेपर, क्योंकि क्वालिफाइंग है तो बच्चे को छांटना होगा, है ना, लोगों को टीयर टू, सब लोगों को तो टीयर टू का मौका नहीं मिलेगा, तो हो सकता है कि थोड़ा टफ बना दे पेपर, तो उसके लिए हो सकता है अरिथमेटिक पार्ट को थोड़ा सा टफ कर दे, तो इसकी प्रैक्टिस हमें बहुत अच्छे से करनी है, ठीक है, अरिथमेटिक की। फिर हम एडवांस पार्ट की ओर आ रहे हैं।
तो एडवांस पार्ट में अभी हमें क्या करना है, एडवांस पार्ट में हमें बेसिक, जो बेसिक, आ, क्वेश्चंस हैं, बेसिक क्वेश्चंस है उसकी ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। अभी हमें वास्ट में नहीं पढ़ना है एडवांस पार्ट को। इसके जो, आ, टफ क्वेश्चन है, इसके जो, आ, ज़्यादा, आ, लेवल वाले क्वेश्चन है वो हमें अभी नहीं करना है, बस हमें बेसिक क्वेश्चन अभी करना है। तो ये हमारा strategy रहेगा क्वांट के लिए। तो जो मैंने 60 डेज बताया कि ये 60 डेज में आपका जो, उम, प्री प्लस मेंस दोनों करना है, उसमें आप ये करेंगे, ये आप कॉन्सेप्ट इसका पढ़ेंगे, इसका कंप्लीट आप अरिथमेटिक पढ़ेंगे, ठीक है, और एडवांस की बेसिक करेंगे, और साथ-साथ आप इनके क्वेश्चंस लगाते जाएंगे। पहले प्रीवियस ईयर पूरा कि जितने प्रीवियस ईयर के पेपर आप, अ, डाउनलोड करो, ठीक है, प्रीवियस ईयर देखो और सारे क्वेश्चंस इसके लगाते रहो। तो जैसे ही आपका, अ, एक, अ, टॉपिक कंप्लीट होता है उसके जि-, क्वेश्चंस आप लगाना स्टार्ट कर दो। ऐसा नहीं कि मैं सारा एक साथ पढ़ूंगा then एक साथ ही क्वेश्चन लगाऊंगा, ये बहुत ही मतलब बुरी strategy है। आप एक, एक टॉपिक पढ़ा आपने, फिर उसके कम से कम 40-50 क्वेश्चन लगाए, फिर दूसरा टॉपिक पढ़ा उसके भी 40-50 क्वेश्चन, 30-40 जितने आप लगा सकते हो, फिर then ये आपको करते रहना है। इससे क्या होगा, धीरे-धीरे आपका सारा कवर हो जाएगा। उसी तरह सेम एडवांस का। तो सबसे पहले इसमें प्रैक्टिस के लिए आप, आप, आप क्वांट की प्रैक्टिस कैसे करेंगे, क्वांट की प्रैक्टिस के लिए आप प्रीवियस ईयर, ठीक है, पहले प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आपको लगाना है, then जो, अ, हमारा, अ, PracticeMock है वहाँ पे हम क्विज डालते हैं, फ्री क्विज, वहाँ से आप क्वांट सेक्शन की प्रिपरेशन कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको रीजनिंग का भी बताया था कि रीजनिंग के भी हम डालते हैं, क्वांट के डालते हैं और इंग्लिश के डालते हैं, ठीक है, तो वो आप वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। साथ साथ आपको ये चीज़ फॉलो करना है। रीजनिंग में भी आपको यही फॉलो करना है कि कोई एक टॉपिक पढ़ो, ठीक है, उसका क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, 40-50 क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, then दूसरा टॉपिक, दूसरा टॉपिक, दूसरा टॉपिक और उसके क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहो। और साथ-साथ जब आपकी पूरी सिलेबस कंप्लीट हो जाएगी, जब आप पूरा कंप्लीट कर सकते हो, तो फिर आप मॉक लगाओगे, तब आप मॉक लगाओगे। अभी मॉक प्रैक्टिस के लिए एक दो मॉक थोड़ा आप लगा सकते हैं, आ, स्टार्टिंग में एक दो मॉक, दो तीन मॉक लगा सकते हैं, बट आप जब पूरा कंप्लीट कर लोगे तो आपको मॉक लगाने में और मजा आएगा, क्योंकि आपकी पूरी सिलेबस कंप्लीट होगी तो आपके मॉक्स में मार्क्स भी आएंगे, ठीक है। ये होगी क्वांट की बात। अब जो हमारा सबसे मतलब डायनेमिक होगा, मतलब इसमें कुछ कहा नहीं जा सकता कि क्या पूछ सकते हैं, वो है जीए, ठीक है। इसमें मतलब कोई ऐसा, अ, स्टैटिक पार्ट तो आपका है कि फिक्स है कि स्टैटिक में ही आएगा, लेकिन करंट अफेयर में आपको क्या होगा, ये अभी डायनेमिक है कि कुछ भी करंट अफेयर्स पूछ सकते हैं, तो ये चीज़ आपको करंट अफेयर डेली अपडेट रहना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले स्टैटिक की हम, आ, बात करते हैं कि स्टैटिक में क्या strategy होगा, फिर करंट अफेयर की तरफ जाएंगे। तो स्टैटिक में कुछ कुछ होते हैं, जैसे अवार्ड्स होते हैं, फेमस प्लेसेस होते हैं, famous people, science and tech, book and authors, sports, arts and culture, ancient history, medieval history, modern history, ये हिस्ट्री हो गया। फिर geography, polity, economics, physics, chemistry, bio और कंप्यूटर। तो ये टॉपिक्स हैं जो आपको स्टैटिक पार्ट में इंक्लूड होते हैं SSC में, इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हमारा एक सीरीज भी चलता है PracticeMock का, जिसमें हम हिस्ट्री पढ़ा रहे हैं, आगे फिर आपके लिए कुछ ज्योग्राफी के लाएंगे सीरीज, पॉलिटी वगैरह के भी सीरीज लाएंगे, वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं। साथ साथ पीडीएफ से आप पढ़ सकते हैं। हम पीडीएफ भी, आप Telegram हमारा चैनल है, आप Telegram चैनल को ज्वाइन करो, वहाँ हम लोग कंटिन्यू जो है आप जीए का, यानी जीए और जीएस, जीए और जीएस जो आपका पार्ट होगा जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस का, इसका पूरा हम लोग पीडीएफ आपको Telegram चैनल में शेयर करेंगे। वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड करके, पीडीएफ डाउनलोड करके वहाँ से आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। PracticeMock को आप ज्वाइन करो Telegram में, ठीक है, Telegram में आप इसको ज्वाइन करो। लिंक Telegram का वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो सारे पीडीएफ हम लोग आपके साथ शेयर करेंगे, जैसे अवार्ड्स हो गए, ठीक है, फेमस प्लेसेस और जितने स्टैटिक पार्ट है जीएस के, उस सारे पीडीएफ्स हम शेयर करेंगे। तो आप अपडेट रहिए Telegram पे भी, साथ साथ हमारे यूट्यूब चैनल पे भी, ठीक है। तो ये हमारा स्टैटिक का वो हो गया कि आप में स्टैटिक में आप तैयारी कैसे करेंगे। तो स्टैटिक का बस यही है कि आपको डेली दो से तीन घंटे डिवोट करना है, दो से तीन घंटे डिवोट करना है स्टैटिक में। पहले जो आपका पोर्शन है, आप ये सब आप पहले कंप्लीट कर लो, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ठीक है, फिर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और कंप्यूटर का अभी आप छोड़ सकते हो, थोड़ा थोड़ा बेसिक नॉलेज आप ले लो। बाकी ये physics, chemistry, bio, eco, eco, polity, geography और हिस्ट्री, ये सब चीज़ें हैं जो आपको दो से तीन घंटे तक डिवोट करना है। तो ये सब आप, ये आपको डिसाइड करना है कि पहले कौन सा पार्ट करें। ये आप कर सकते हैं, किसी एक दिन आपने हिस्ट्री प्लस पॉलिटी पढ़ लिया, फिर एक दिन आप इको और ज्योग्राफी पढ़ लिया, तो आप ये डिवाइड कर लो कि आपको कैसे करना है। उसके साथ साथ आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो को आप वीकेंड में, मतलब आ, किसी एक दिन आप किसी एक दिन फिजिक्स पढ़ लो, किसी एक दिन केमिस्ट्री पढ़ लो, किसी एक दिन बायो पढ़ लो। ये इसमें आपको थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि इससे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं और इस पर भी फोकस करना है। तो ये किसी एक दिन आ, इन दो इन तीनों में से किसी एक को पढ़ लो किसी वीक में, ठीक है, एक दो दिन इसमें डिवोट कर दो, एक दो घंटे, अगर दो घंटे भी किसी दिन दोगे तो दो दिन में अगर चार घंटे में आपके अच्छे क्वेश्चंस इसमें प्रिपेयर हो जाएंगे और ये साथ साथ आप इसको कंटिन्यू करते रहो, ठीक है। तो <clears throat> ये रहा हमारा। तो ये सारी जो स्टैटिक है, जो ये सब स्टैटिक पार्ट है, उनके पीडीएफ भी शेयर करेंगे आपके साथ। और करंट अफेयर, अब करंट अफेयर की बात आ गई तो करंट अफेयर में आपको डेली अपडेट करना रहना पड़ेगा। करंट अफेयर का कहीं आप यूट्यूब वीडियो देखो, ठीक है, न्यूज़पेपर देखो। और करंट अफेयर का ऐसा है कि कम से कम तो एक साल का, कम से कम कि वन ईयर का करंट अफेयर पूछेगा ही, ठीक है, एक साल का करंट अफेयर पूछेगा ही, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि एक साल का करंट अफेयर आपको पूछेगा। तो आप पहले जो हो चुके हैं, हमारा करंट अफेयर का पीडीएफ भी हमारा जाता है, PracticeMock में, वो पीडीएफ भी आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। उसमें लास्ट आप अगर देखें तो जनवरी से आप डाउनलोड कर लो, जनवरी से लेके दिसंबर तक के, अभी तो सितंबर का अपलोड होने वाला है, तो जनवरी से सितंबर तक का आप कंप्लीट करो, फिर अक्टूबर नवंबर जो आप साथ साथ उसको कंप्लीट करो। तो एक साल का करंट अफेयर आपको ध्यान रखना है कि ये एक साल में करंट अफेयर आपको करना है। तो करंट अफेयर में जो बेसिकली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो आपका पार्ट होता है, तो क्या-क्या चीज़ें आपको कवर करनी है ज़्यादा, मतलब इस पे ज़्यादा फोकस करना है, वो आपका नेशनल अफेयर्स हो गया, ठीक है, international affairs, defence and military exercises, ठीक है, days and events, India and world summit and conference, ठीक है, index and report agreement and MOU, ठीक है, अवार्ड्स, ठीक है, जो अभी करंट में किसी को अवार्ड मिल रहा है वो सब, person places and obituaries in news, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि कोई फेमस पर्सन है या कोई प्लेस कि किसी की डेथ हुई है, ये सब ध्यान रखना है, ठीक है। अपॉइंटमेंट्स एंड रेजिग्नेशन की आ, कोई गवर्नमेंट बॉडी में या कोई आ, आ, बड़ी कंपनी में किसी का अपॉइंटमेंट हुआ या किसी ने रिजाइन दिया, ये सब चीज़ ध्यान रखना है। फिर स्टेट के बीच में जो अफेयर होते हैं, दो इंटर स्टेट के बीच में जो अफेयर होते हैं, फिर गवर्नमेंट कुछ पॉलिसी जो है या स्कीम ला रही है, तो ये सब चीज़ें आपके टॉपिक्स हैं। ये चीज़ें आपको जब करंट अफेयर पढ़ोगे तो ये चीज़ पे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। तो करंट अफेयर का बेसिक यही है कि जो मैंने 60 डेज आपका प्लान बताया है कि 60 डेज में हमें प्री प्लस मेंस करना है, तो ये जो 60 डेज में इसमें भी आपको करंट अफेयर का प्री प्लस मेंस करना है, ठीक है। तो करंट अफेयर में ऐसा है कि आप करंट अफेयर जो अभी पढ़ रहे हो वो मेंस में भी काम आएगा, जो अभी पढ़ रहे हो वो मेंस में भी काम आएगा, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो इस पर थोड़ा फोकस ज़्यादा देना है क्योंकि आपके 25 मार्क्स, 25 क्वेश्चन और 20 इसमें 3 मार्क्स आपके होते हैं, तो 75 मार्क्स का करंट अफेयर है मेंस में आपका 25 क्वेश्चन, और ये स्कोरिंग है। अगर आप करंट अफेयर अच्छा करते हो, अगर आप अच्छे से पढ़ के जाते हो, आपका करंट अफेयर अच्छा है, तो इसमें गलत होने का चांस कम रहता है, ठीक है। और इसमें टाइम आपको कंज्यूमिंग नहीं है, आपको आता है तो आता है, नहीं आता है तो नहीं आता है, सीधी बात है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है करंट अफेयर का कि जो पढ़ रहे हो उसको रिविजन भी करना जरूरी है। ऐसा नहीं कि आपने पढ़ लिया फिर छोड़ दिया, ठीक है। तो आप जो पढ़ रहे हो उसको रिवाइज भी करते रहो डेली। आपने आज जो पढ़ा वो कल, जो आज आप पढ़ रहे हो वो कल आप रिवाइज करो, ठीक है। आपने एक पीडीएफ पढ़ा, उसको कल पाँच मिनट दस मिनट में रिवाइज कर लो, फिर आप कुछ पढ़ रहे हो, और फिर एक ये कर लो कि आपने छः दिनों में जो पढ़ा है मंडे टू सैटरडे, उसको आप संडे रिवाइज कर लो करंट अफेयर में। तो ये चीज़ें आपको करंट अफेयर में strategy फॉलो करनी है और कंटिन्यू करंट अफेयर करना है, ठीक है। हाँ, अब लास्ट आपका सेक्शन जो है प्री में और मेंस में भी है, वो है इंग्लिश। तो इंग्लिश का बेसिकली आपको ग्रामर आपको पूरा आपको देखना पड़ेगा। ग्रामर के बुक आते हैं, ठीक है, डिफरेंट बुक्स है, आप आ, सर्च कर सकते हो, उसे पैरामाउंट के हो गए और किसी के बुक है, नीतू सिंह का बुक आता है, तो वो सबसे आप SSC की वो बुक अच्छी मानी जाती है, तो वहाँ से आप देख सकते हो, ग्रामर वहाँ से सीख सकते हो। अरिहंत की बुक हो गई, वहाँ से ग्रामर सीख सकते हो। देन ग्रामर आपका जब पूरा फिनिश हो जाएगा, अगर आप ऑलरेडी ग्रामर में अच्छे हैं तो एक बार रिवाइज कर लो, ठीक है, आप प्रैक्टिस कर लो कि हाँ मुझे ये चीज़ चीज़ें आती है, तो रिवीजन हो जाएगा। फिर आप इस इंग्लिश में ग्रामर की आपको क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, आप क्वेश्चन लगाते जाओ, ठीक है, ग्रामर की आपको क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है। तो प्रैक्टिस के लिए फिर से मैं बोल रहा हूँ कि प्रैक्टिस के लिए PracticeMock ने क्विज हम डालते हैं हम प्रैक्टिस के लिए, SSC के जितने भी एग्जाम्स होते हैं वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप वहाँ देख सकते हैं कि आप कहाँ एग्जिस्ट कर रहे हो। उसके बाद आपका जो ये ग्रामर में आपका एरर फाइंडिंग भी आ जाएगा, फिल इन the blanks, ठीक है, ग्रामर पैराजम्बल भी ग्रामर का ही पार्ट होता है, ठीक है। इस, उसके बाद सेंटेंस कंप्लीशन, सेंटेंस इंप्रूवमेंट, ठीक है, और क्लोज टेस्ट, कॉम्प्रिहेंशन। हाँ, कॉम्प्रिहेंशन के लिए आपको ये strategy फॉलो करनी पड़ेगी अभी से, क्योंकि देखो सबसे बड़ी बात है कि 25 क्वेश्चन आपका प्री में है, ठीक है, प्री में, लेकिन मेंस में उन्होंने 45 क्वेश्चन रखा है इंग्लिश का, और ये मेंस में आपका, ठीक है, और 25 क्वेश्चन मेंस में उन्होंने जीए का रखा है, मेंस में जो है वो जीए का है, और ठीक है, ये दोनों मिला के आपको एक घंटे का टाइम मिल रहा है, ठीक है। तो आप ये सोचो कि 70 क्वेश्चन के लिए आपको एक घंटे का टाइम मिल रहा है, इसका मतलब कि ये पार्ट थोड़ा टफ होने वाला है, ये पार्ट थोड़ा टफ होने वाला है, क्योंकि इसमें आप जो इंग्लिश में भी यही होती कि आपको आती है तो आती है, नहीं आती है तो नहीं आती, थोड़ा सा आपको सोचना पड़ता है, ग्रामर के बेसिक्स कॉन्सेप्ट रूल लगाने पड़ते हैं। और जीए में भी आपका वही है कि थोड़ा आपको सोचना पड़ता है। तो और जो <clears throat> इंग्लिश अगर मैं सेक्शन वन की बात करूँ तो क्वांट के तीस क्वेश्चन है और रीजनिंग के तीस क्वेश्चन है, इसके भी वन आवर दिए हैं। तो ये चीज़ क्या है कि ये कैलकुलेटिव होते हैं, क्वांट भी कैलकुलेटिव और रीजनिंग में भी आपको कैलकुलेशन करना पड़ता है। तो यहाँ पे मान सकता हूँ कि यहाँ पे थोड़ा बहुत लेवल का हो सकता है कि मॉडरेट हो सकता है, क्योंकि मेन से वही उसी से मेरिट बनेगी, लेकिन ये पार्ट मुझे लग रहा है ये पार्ट जो है वो टफ होगा। तो इंग्लिश में टफ करने के लिए कॉम्प्रिहेंशन को टफ कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, कॉम्प्रिहेंशन को टफ कर सकते हैं। ये कॉम्प्रिहेंशन अभी जैसे देखा जाता है कि इंग्लिश में छोटे-छोटे पैसेज, बहुत बड़े पैसेज नहीं आते हैं, लेकिन जो बैंक के लेवल के कॉम्प्रिहेंशन होते हैं ना, हो सकता है कि उस लेवल के क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इंग्लिश के लिए कॉम्प्रिहेंशन के लिए मैं आपको फिर से रिकमेंड करूँगा कि आप, अ, जो हमारे, अ, क्विज है वो लगाओ, और साथ-साथ में, अ, टॉपिक टेस्ट PracticeMock में बैंक के भी टॉपिक टेस्ट होते हैं, तो वो टॉपिक टेस्ट भी आप कॉम्प्रिहेंशन का लगा सकते हैं, वहाँ से आपकी, अ, जो, अ, तैयारी है वो और अच्छे से होगी। और साथ-साथ आप न्यूज़पेपर, ठीक है, न्यूज़पेपर आप पढ़ो, ठीक है, तो साथ-साथ आप न्यूज़पेपर डेली रीडिंग हैबिट के लिए न्यूज़पेपर आप एक आर्टिकल डेली पढ़ा करो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, कॉम्प्रिहेंशन टफ हो सकता है, ये अभी से इसका तैयारी कर लो, क्योंकि कॉम्प्रिहेंशन ऐसा पार्ट है वो आप अगर आप सोचोगे कि मैं जब मेंस आएगा तो मैं तैयारी करूंगा, तो वो तुरंत नहीं होता है, वो तुरंत नहीं होता है। तो अभी से ही आपका कॉम्प्रिहेंशन को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, ठीक है। बाकी जो आपका वन वर्ड हो गया, फ्रेज हो गया, एंटोनिम्स, सेनोनिम्स, तो ये आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो उससे जो आपको वर्ड्स मिलते हैं उसको आप ध्यान में रखो। फिर साथ साथ आ, जो कुछ पीडीएफ से हम हम लोग वर्ड वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और ईडियम, सेनोनिम्स, एंटोनिम्स के भी पीडीएफ हम लोग Telegram में शेयर करेंगे आपके साथ, वहाँ से भी आप पढ़ सकते हो। तो ये चीज़ आपको जो प्रीवियस प्रीवियस ईयर में आया गया है या जो एक्सपेक्टेड है कि ऐसा पूछ सकता है, तो वो चीज़ हम सारे शेयर करेंगे आपको पीडीएफ के रूप में, ठीक है। तो ये इंग्लिश का बेसिकली ये हो गया। तो इंग्लिश में भी सिक्सटी डेज का क्या प्लान होगा, सिक्सटी डेज का भी ये प्लान होगा कि आपको इसमें भी क्या है प्री प्लस मेंस। तो <coughs> इंग्लिश में जो आपका ज़्यादा फोकस होगा वो मेंस के लिए फोकस करना है। आपका जो ज़्यादा फोकस होगा कि प्री में तो आपका होगा ही, क्योंकि प्री का तो आपको करना ही करना है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि जो आपका है, ठीक है, तो ये जो है आपको मेंस के मेंस का लेवल के साथ तैयारी करना है। मैंने क्वांट में क्या बताया था, क्वांट में आपको ज़्यादा फोकस प्री होके के, करके रखना है, क्योंकि क्वांट में क्या है कि वो चीज़ आपको कैलकुलेटिव होती है और वो वास्ट हो जाता है, उसमें अगर आप फंस गए तो आपका प्री का तैयारी अच्छा नहीं हो पाएगा। लेकिन इंग्लिश में वैसा नहीं है, इंग्लिश में आप जो पढ़ोगे वो मेंस में भी काम आएगा। तो थोड़ा सा अगर वास्ट पढ़ लेते हो तो आपके लिए फ़ायदा है, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश एक साथ तुरंत नहीं आती है, ठीक है। तो वो ये सब चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो <clears throat> एक लास्ट जो अभी ऐड किया उन्होंने कंप्यूटर, तो कंप्यूटर का ये सिलेबस है। तो ये जो अभी आपको कंप्यूटर में उतना प्री के लिए जब तक प्री नहीं हो जाता तब तक आपको कंप्यूटर पर उतना ध्यान देना नहीं है, बस बेसिक्स कुछ कंप्यूटर के क्वेश्चन आप कर लो। अगर सपोज आपका प्री में आ जाता है कंप्यूटर के कुछ एक दो क्वेश्चन, तो वहाँ पे आपको काम आ जाएगा। बाकी जो मेंस का जो पार्ट है, आ, जो मेंस के लिए कंप्यूटर के बीस क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, उसके लिए ये इन्होंने ये वो डाला है, सिलेबस डाला है। तो सारे सिलेबस का हम लोग एक पीडीएफ, सारे टॉपिक के एक पीडीएफ हम लोग बना के आपको शेयर करेंगे, लेकिन ये मेंस के टाइम में करेंगे, अभी इसकी प्री तक की इसकी ज़रूरत नहीं है। तो जो हमारा strategy है, जो मैंने strategy आपको बताया कि 75 टू 80 डेज का जो strategy होगा, वो मैं एक बार फिर से रिकॉल कर देता हूँ आपको, इससे आपको और चीज़ें क्लियर हो जाएगी। तो <clears throat> ये जो strategy होगा 75 से 80 डेज का, ठीक है, 75 टू 80 डेज का, उसमें जो मैंने आपको बताया था, इसमें आपको ये दो पार्ट में करेंगे, 60 डेज और बचा हुआ 15 टू 20 डेज, ठीक है, ये दो पार्ट में होगा। तो ये जो 60 डेज होगा इसमें आपका जो होगा वो प्री प्लस मेंस दोनों पे फोकस होगा, प्री प्लस मेंस दोनों पे फोकस होगा। इसमें क्या होगा, प्री के आपका, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा फोकस आपका प्री के तरफ होगा। ये इसमें किस किस सब्जेक्ट के लिए, रीजनिंग, ठीक है, क्वांट, ठीक है, ये आपका प्री के तरफ ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि इसमें अगर आप ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हैं, क्योंकि ये क्या चाहिए है ना, प्रैक्टिस की चीज़ें हैं। जो रीजनिंग और क्वांट है वो टाइम टेकिंग है, अगर उसकी प्रैक्टिस भी करते हो तो टाइम लगता है ना। तो ये चीज़ें आपको प्री के तरफ ज़्यादा फोकस होगा, इसका मेंस की तरफ फोकस थोड़ा सा कम होगा, ठीक है, थोड़ा सा कम होगा। लेकिन जो जीए है, ठीक है, जीए है और इंग्लिश है, ये आप प्री प्लस मेंस दोनों का साथ साथ तैयारी करेंगे, क्योंकि इसमें आप ऐसा सोचोगे कि ये क्वेश्चन प्री में नहीं आ सकता है, मेंस में आएगा, उसको छोड़ देते हैं, तो स्किप रह जाएगा, वो स्किप हो जाएगा, आपने एक बार छोड़ा तो छोड़ दिया। तो ये चीज़ें आपको अभी से ही जी और इंग्लिश को स्ट्रॉन्ग करना है, क्योंकि आपको मैंने पहले बताया था कि 45 और 25 ये क्वेश्चन 70 क्वेश्चन एक घंटे में पूछा जाएगा, तो ये टफ हो सकता है, ये टफ हो सकता है। तो इस पे अभी से ही अगर आप तैयारी करोगे तब आप यहाँ पे जाके आप अगर टफ क्वेश्चन भी आता है, टफ पार्ट भी होता है, तो आप वहाँ पे फाइट कर सकते हो लोगों से, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि जी और इंग्लिश, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ आपको, ये चीज़ ध्यान रखना है कि जी और इंग्लिश आपको अभी से ही मेन्स का लेवल तक का तैयारी शुरुआत कर देना है, बेसिक से स्टार्ट करना है और मेंस तक अभी से ही करना है। और अगर आप इसमें ऐसा कुछ नहीं कि आप मेंस का कर रहे हो तो आपको थोड़ा सा वो हो जाएगा कि वास्ट लगेगा, ऐसा कुछ इसमें नहीं होता है, लेकिन इनमें हो सकता है क्योंकि इसकी प्रैक्टिस मांगती है ना। रीजनिंग और क्वांट में क्या होती है, प्रैक्टिस मांगती है। तो रीजनिंग और क्वांट में आप कैलकुलेशन करने बैठ जाओ, प्रैक्टिस करने बैठ जाओ, तो आपका टाइम टेकिंग होगा, तो आप पता चला कि आप रीजनिंग क्वांट करते रह गए और जी इंग्लिश आपका खत्म हो गया, तो ये चीज़ होगा। अब ये चीज़ सिक्सटी डेज का strategy आपका ये होगा। ये जो पंद्रह से बीस दिन बचे इसमें आपको मॉक जितने हो सके, आप जितने मॉक लगा सकते हैं लगाओ, ठीक है, जितने मॉक आप लगा सकते हो लगाओ, ठीक है। इस सिक्सटी डेज में भी आपको हर एक वीक एक मॉक लगाना है, एक मॉक लगाना है हर एक वीक एक, अगर एक कम से कम एक मॉक लगाना है। अगर आपकी कैपेसिटी ज़्यादा है, आप ज़्यादा मेहनत कर रहे हो तो दो लगा दो, ठीक है, दो से तीन लगा दो, लेकिन एक मॉक से दो मॉक तो लगाना है, एक से दो मॉक तो लगाना ही लगाना है, ठीक है। और इसकी एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है। मॉक लगाने के बाद आप देख रहे हो कि कहाँ मेरी गलती हो रही है, तो ये एनालिसिस करना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये सिक्सटी डेज में आपका, सिक्सटी डेज में अगर आप हर एक, अ, पाँच छः दिन में भी मॉक लगाते हो तो दस मॉक तो आपने लगा लिया। अगर एक मॉक भी अगर छः दिन में पर डे अगर एवरेज देखूं कि छः दिन में एक मॉक लगाया तो दस मॉक आपका प्रैक्टिस पहले हो गया और उसमें एनालिसिस भी आपका हो गया कि मैं कहाँ से इस पहले मॉक से लेकर दसवां मॉक तक मेरा क्या इंप्रूवमेंट होगा, होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपका पंद्रह से बीस दिन में आपको डेली एक मॉक लगाना है, एक मॉक डेली लगाना है, ठीक है, कम से कम कैपेसिटी आप, क्योंकि देखो एक घंटे का पेपर होता है, ठीक है, एक घंटे में आप लगा दिए मॉक, एनालिसिस करने में आपका ज़्यादा से ज़्यादा दो घंटे जाएगा, तीन घंटे में आपका मॉक प्लस एनालिसिस हो गया, तो आप दो भी लगा सकते हो, क्योंकि और एनालिसिस भी इसका कोई ज़्यादा वो होता नहीं है, प्री का पेपर उतना ज़्यादा वास्ट होता नहीं है, लेकिन थोड़ा सा मुझे लग रहा है ऐसा इंट्यूशन आ रहा है कि हो सकता है कि प्री का थोड़ा सा टफ कर दे क्योंकि क्वालिफाइंग है, तो कट ऑफ मान लो अगर पेपर ईजी हो जाएगा तो कट ऑफ हाई जाएगी, तो मे भी ऐसा हो सकता है, ठीक है, I am not sure, ठीक है।
तो ये है कि एक से दो मॉक आप लगाओ, ठीक है। तो <clears throat> ये 15 से 20 दिन में अगर आपने 20 मॉक भी लगा लिया, कम से कम 20, तो आपकी तैयारी फुल प्रूफ अच्छी हो जाएगी। ये चीज़ मैं बोल सकता हूँ कि इस strategy से आप काम करोगे तो आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी। फिर मॉक लगाने के बाद आप ये देखो कि मेरे इम्प्रूवमेंट कहाँ है, कहाँ मैं आ, एक हर एक मॉक लगाने के बाद ये जरूर देखना कि मेरी आ, मैं कहाँ लैक कर रहा हूँ, कहाँ पे मेरी प्रॉब्लम हो रही है, उसको सही करने की कोशिश करना, ठीक है। तो ये आपका एक फुल प्रूफ प्लान है 75 से 80 डेज का कि आपको कैसे तैयारी करना है, किस वे में करना है, ठीक है। तो ये एक strategy थी जो बनाई हमने, और होप कि इस strategy से आप अगर तैयारी करते हो तो आपका कट ऑफ क्लियर होगा और, और आपकी जो तैयारी है वो अच्छे से होगी और आपका एग्जाम अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। तो एक चीज़ प्रैक्टिस के लिए, जैसे मैंने आपको बोला मॉक लगाने हैं, तो मॉक लगाने के लिए आपको किसी प्लेटफॉर्म में तो जान, प्लेटफॉर्म में जाना पड़ेगा, किसी प्लेटफॉर्म को यूज करना पड़ेगा। तो PracticeMock भी, PracticeMock ने भी P M S S C pro, ठीक है, 12 मंथ्स के लिए 399 में, ठीक है, ओनली 399 में आपको बारह मंथ की वैलिडिटी के साथ पैकेज दे रही है, जिसमें आपको SSC के सारे एग्जाम, SSC के जितने एग्जाम होते हैं, cgl, chsl, ठीक है, cpo, स्टेनो वगैरह जो भी है, जीडी कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल, सारे मॉक्स यहाँ पे अवेलेबल है आपके। यहाँ पे आप मॉक लगा सकते हो। cgl के टीयर 2 के मॉक्स भी अवेलेबल रहेंगे, ठीक है। सेम आपका 249 में 6 महीने के लिए भी SSC ने पैकेज डाला है कि किसी बंदे को सिर्फ 6 महीने का चाहिए, कम ड्यूरेशन के लिए चाहिए, तो 6 महीने के लिए भी आप अवेल, अवेल कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो मॉक लगाने के लिए आप इसे परचेज कर सकते हैं। और साथ साथ में PracticeMock के फ्री क्विज भी आप दो, वो फ्री है, उसमें आपको पैसे देने की जरूरत नहीं है, तो वहाँ से आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी, हो जाएगी, ठीक है। और अगर आप बैंक और SSC दोनों की प्रिपरेशन कर रहे हो तो सब आपके लिए सबसे बेस्ट पैकेज है पीएम प्रीमियम पैकेज, ठीक है, वो 999 का है। इसमें आपको 5% ऑफ हमेशा मिलेगा। तो आप अगर दोनों की तैयारी कर रहे हो तो ये आपके लिए बेस्ट ऑफर है। ये बारह महीन-, बारह महीनों के लिए है 999 का। सो होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगे और इस strategy से आप काम करें और आपको सफलता मिले, बस यही मेरी, अ, विश है आपके लिए। So thank you so much.